हेलो गाइस आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में आज इस वीडियो में बात करेंगे ड्रीम 11 ECC की जो T10 सीरी चल रही है यानि European Cricket Championship के जो सीरी चल रही है इसके गुरूप C के आज से मैच स्टार्ट होईगे तो वीडियो को आप पूरा देखना बिना स्किप करें ताकि दोनों जो नई टीम है तो आपको हमारे चैनल के साथ जुड़ने से अच्छी खासी एलप हो सकती है और इस वीडियो के पूरा देखने में आपको सभी पिलरों के बारे में डिटेल में जानकारी हो जाएगी सबी पिलरों के मैं आपको स्टेट्स बताऊंगा और इत्ती आसानी से बताऊंगा कि आप किसी भी पिलर को जज़ कर सकते हो कैसे परफॉर्मेंस कर सकता है मैच खेला जाएगा फीनलेंड और बेल्जियम के बीच खेला जाएगा मैच की टाइमिंग है तीन बच के पंदरा मिनट पर स्टार्ट होगा आज ही के दिन 9 अक्तुमबर 2024 आज ही की डेट है वैदर की बात करें तो वैदर किलियर है बारिस के कोई भी चांस नहीं वैन्यू देखे काटमा ओवल काटमा में मैच है तो आज का इसी वैन्यू पर है पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक बैलेंस पीछे बैटर और पेस बोलरों को यहां पर मदद है और एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर 140 से लेके 150 का बन सकता है ठीके वैन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो इस वैन्यू पर इस सीरिज के 75 मैच 75 मैच कम्पलीट हो चुके हैं जिसमें से 37 मैच जीती है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और 38 मैच जीती है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम यानि बेटिंग फर्स्ट या सेकंड को कोई खास एडवांटेज नहीं है जो टीम अच्छा खेलेगी वो जीतेगी ठीके पहले बात करते हैं अपने पहले टीम फिंड लैंड की जिसका पहला ही मैच इसलिए पिलेंग 11 अपने पास नहीं है इसलिए मैं आपको सभी पिलरों क इसलिए बताता हूँ पहला पलियार है अमजाद सेर जो बहुत भैतरी नौल राउंडर है बैटिंग के साथ साथ आपको दो ओवर की गेंदबाजी देगा ठीके टीटैन करियर में इसने 38 मैच खेले 789 रन बनाए 15 की एवरेस से 29 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे 29 विकिट लिये ठीके बैटिंग और बॉलिंग दोनों बढ़िया करता है इसके बाद है गुलाम अबबास भट जिसने टीटैन के 20 मैच में 40 की एवरेस से 677 रन बनाए ठीके 5 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे 4 विकिट लिये रिकॉ इसके बाद है रियाज मेमुज जो आपको कमपल सरी 2 ओवर की गेंदबाजी देगा 40 मैच में 33 रन बनाए 72 ओवर की गेंदबाजी करवाते हो 32 विकिट लिये कमपल सरी आपको 2 ओवर की गेंदबाजी देगा अच्छा गेंदबाजे इसके बाद है प्रवीन कुमार जिसने 27 मैच में 130 रन बनाए 22 की एवरेस से 27 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे 12 विकेट लिए बॉलिंग बैटिंग दोनों थोड़ी कम करता है ठीके अगर टॉप ओडर में खेलेगा तो अपन ट्राइक कर सकते हैं इसके बाद है महिस तामबे जिसने 23 मैच में 178 रन बनाए 36 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे 19 विकेट लिए या आपको कमबल सरी 2 ओवर की गेंदबाजी देगा और एक अच्छा पिलियर है विकेट टेकर गेंदबाजे इसके बाद है फाइम नेलन चैरी जिसने 22 मैच में 413 रन बनाए 26 की ओवरस से ठीके टॉप अटर में खेलेगा तो अपन इसको बिल्कुल पिक करेंगे इसके बाद है जॉड़न ओबराएन जिसने टीटैन के 33 मैच में 925 रन बनाए 37 की सांदर एवरस से या बहुत अच्छा पिलियर है और इंटरनेशनल भी पिलियर है मतलब फीनलेंड के लिए अच्छा काचा क्रिकेट भी खेला है तो आपके लिए एक अच्छा पिलियर बाते हैं 19 विकिट लिए बैटिंग के साथ साथ आपको जबरदस दो आवर की गेंदबाजी देगा और इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन सी का डिफॉल्ट चॉइस है ठीके क्योंकि ओपनिंग बैटिंग करता है साथ ही आपको डेथ आवरस में गेंदबाजी देगा ठीके इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टन आपासानी से बना सकते हो इसके बादे एरब का कोदीर जिसने 15 मैच में 35 रन बनाए टी 10 में कुछ खास बैटिंग नहीं करिए इसके बादे चनाका जया सिंग जिसने टी 10 तो नहीं खेला लेकर डॉमेस्टिक टी 20 के रिकॉर्ड म लिए वही टी 20 डॉमेस्टिक का रिकॉर्ड देखे तो निन्जानवे मैच में 951 रने 250 ओवर की गेंदबाजी 72 विकिट लिए खेलेगा तो आपको 2 ओवर की गेंदबाजी दे सकता है इसके बादे रिजवान अली जो भी इस टीम का एक मैन बॉलर है तीन टी 10 के मैच में इसने 5 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे एक विकिट लिया और डॉमेस्टिक टी 20 की बात करो तो 67 मैच में 189 रन बनाए 190 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे 70 विकिट लिए इसके बादे लुकास रॉनिन जिसने टी 10 नहीं खेला लेकर डॉमेस्टिक रिकॉर्ड मिला है और डॉमेस्टिक किर्केट इसने इंगलेंड कलब के लिए खेला है ठीक है मतलब इंगलेंड में डॉमेस्टिक किर्केट खेला है इसने अपना तो 35 मैच में 1117 रन बनाए 40 की एवरेस से 15 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे दो विकिट लिए इंपोर्टेंट होगा अगर टॉप ओडर में खेलेगा तो क्योंकि इंगलेंड के लिए किर्केट खेला है ठीक है डॉमेस्टिक क्रिकेट इंगलेंड के मैदानों पर खेला है तो आपके लिए एक अच्छा प्लियर साबित हो इसके बाद है साबिर जाकिल जिसने 68 मैच में 867 रन बनाए 18 की एवरेस से 29 ओवर की गैंदबाजी करवाते वे 14 विकिट लिए बॉलिंग थोड़ी कम करवाता और बैटिंग इत्ती बढ़िया नहीं है कि आप इसको कनफर्म टीम में रखो अगर आप चाओ तो रिस्क लेके इसको ड्रॉप भी कर सकते हो ठीक है इसके बाद है सेरियार बट जो बहुत बैटरिन पिलियर है और इस मैच में CVC का भी चोईस है ठीक है 68 मैच में 1930 रण बनाए 43 की एवरस से 3 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे 2 विकिट लिये ठीक है यह आपको ओपनिंग या फ़र्च डाउन बैटिंग देगा और बहुत अच्छी बैटिंग करता है और इसने जो पिछले सीजन हुआ था ECC का उसमें बहुत बैटरिन परफ 67 रण बनाए 17 की एवरस से उसके बाद है मौमद मुनीब जिसने 35 मैच में 16 की एवरस से 511 रण बनाए 5 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे 4 विकिट लिये सलेक्शन खूब हाई यह पिलियर का ठीक है लेकर अगर आप चाओ तो इसको डॉप कर सकते हो इसके बाद है 48 मैच में 356 रण बनाए 28 की एवरस से 75 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे 49 विकिट लिये 2 ओवर की गेंदबाजी नमबर 4 पर बैटिंग देगा कैप्टन वाइस कैप्टन सी का अच्छा चोईस है इसके बाद है जाकी सा जिसने 26 मैच में 253 रण बनाए 32 की एवरस से 49 की गेंदबाजी करवाते वे 14 विकिट लिए 2 ओवर की गेंदबाजी दे सकता है लेकर विकिट इस पिलर को कम मिलते है ठीके इसके बाद है भुररन नहीं आज जिसने 47 मैच में 47 बनाए 16 की एवरस से 59 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे 22 विकिट लिए बालिंग थोड़ी कम करवाता लेकर बैटिंग और बॉलिंग दोनों से थोड़ा बहुत कॉंट्रिबूट कर सकता है इसके बाद है मनसूर मलंग जाई जिसने टीटेन के 17 मैच में 149 रन बनाए 15 की एवरेस से एक ओवर की गेंदबाजी करवाते वे जीरो विकिट लिए खाली बैटिंग से कॉंट्रिबूट करेगा बैटिंग ओडर के उपर इसका सेलेक्शन निर्बर रहेगा इसके बाद है अब्दूल जबर जबर खिल जिसने टीटेन के 14 मैच में 4 रन बनाए 20 ओवर की गेंदबाजी करवाते वे इच्छे हैं विकिट लिए लास्ट प्लियर है हसन खील इबराहिम जिसने का टीम को रिकॉर्ड नहीं मिला लेकर मैं ढून रहा हूं मिलता है तो मैं आपको प्रोवाइट करवा दूँगा ठीके यहां से भी जिनको सलेक्ट करना हो अपन बैटिंग ओडर के मुताबीत ही सलेक्ट करेंगे लेकर सभी के मैं आपको इस्टेट्स बता दिये यहां से जाकी सा, खालीट, अमेदी इनके अलावा आप ट्राय कर सकते हो अधनान रजा, सहरियार बट यह सभी अच्छे प्लियर है इनको आपको गलती से भी इग्नोर नहीं करना अली रजा भी आपके लिए एक अच्छा प्लियर होगा, ठीके लेकर बैटिंग ओर्डर के मुताबित ही अपन प्लियरों को सलेक्ट करेंगे दोनों ही टीमों के स्टेट्स और पर्फॉर्मेंस के मुताबित मैंने एक डेमो टीम बना रखी है, ठीके अली रजा को लिया है विकेट की प्रिंग सेक्षन से, बैटिंग सेक्षन से मैंने चार पिलेल लिये, फाहीम को लिया है, मुनीब को लिया है, सरियार भट को लिया है, गुलाम अबबस भट को लिया है, ठीके इसके अलावा All-Rounder सेक्षन से Nicholas Salman, बुर्रन नियाज, सॉइब्स, साकिल, Amjad सेर Balling सेक्षन से खालिदहमधी और रियाज मेंमूद, captain मैंने Nicholas Salman को बनाया, vice captain बुर्रन नियाज को बनाया तो फिलाल के लिए Demo team आप से ओ कर लो Demo team में फाइनल टीम आपको अमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी जिसका लिंक हमने डिस्किप्सन में दे रखा है तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना कमेंट करना साथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूनामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो म अपडेट और जो हमारी फाइनल टीम होती है वह आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी धन्यवाद